नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आप सभी का हमारे खास कार्यक्रम सी हेल्थ में और आपके साथ मैं हूँ डॉली भाटिया। दर्शकों, हमारे खास कार्यक्रम के माध्यम से हम चर्चा करते हैं रोजमर्रा की जिंदगी में पेश आने वाली तमाम बीमारियों के बारे में, आप उनसे कैसे निपट सकते हैं, कैसे उन बीमारियों से निजात पा सकते हैं और खुद को कैसे स्वस्थ रख सकते हैं, इस बारे में हम चर्चा करते हैं हमारे खास कार्यक्रम में हमारे हेल्थ एक्सपर्ट्स के साथ। तो दर्शकों, आज भी हम हाजिर हुए हैं अपने इस खास कार्यक्रम को लेकर आप सभी के बीच और आज भी हम चर्चा करेंगे ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर और आप तक पहुंचाएंगे कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां। पर उससे पहले आपको बता दें कि हमारी इस चर्चा को खास बनाने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शुभ्रा गोयल। मैम, बहुत बहुत स्वागत करना चाहेंगे आपका हमारे स्टूडियो में। दर्शकों, डॉक्टर शुभ्रा गोयल जो कि गायनेकोलॉजिस्ट हैं, साथ ही लैप्रोस्कोपिक सर्जन भी हैं, जिनके साथ आज हम बात करने जा रहे हैं लैप्रोस्कोपिक क्या है ये लैप्रोस्कोपी विधि, किस तरीके से इलाज होता है, कौन-कौन सी बीमारियों का इस विधि के द्वारा इलाज संभव है और अभी भी लैप्रोस्कोपी विधि में क्या कुछ लिमिटेशंस हैं, तमाम भ्रांतियां जो इस विधि से जुड़ी हुई हैं, जो इस सर्जरी से जुड़ी हुई हैं, क्या है वो भ्रांतियां, उन तमाम सवालों का जवाब देंगे आज डॉक्टर शुभ्रा गोयल। तो डॉक्टर, आपके साथ अपनी चर्चा शुरू करना चाहेंगे और यहाँ पर बात, क्योंकि आज हम लैप्रोस्कोपी की प्रोसेस के बारे में कर रहे हैं, तो सबसे पहले कि क्या है ये सर्जरी?
देखिए, लैप्रोस्कोपिक सर्जरी जिसको अनदर नेम की होल सर्जरी या मिनिमली इन्वेजिव सर्जरी बोला जाता है, जिसको हिंदी में हम कहेंगे दूरबीन विधि द्वारा ऑपरेशन।
जी। जी।
इसमें क्या होता है, बहुत ही छोटे चीरे से, जिसको जिसको लेमैन में बोलें तो बहुत ही छोटे चीरे से ऑपरेशन जिसको बोलते हैं। इसमें बहुत ही छोटे टाके, पाँच एम एम या दस एम एम, मतलब आधे सेंटीमीटर या एक सेंटीमीटर के टाके आते हैं और बहुत ही फाइन इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जिसके थ्रू हम ये सर्जरी करते हैं।
जी।
इस सर्जरी में बेसिकली क्या है कि <clears throat> एक टेलीस्कोप के थ्रू एक हाई डेफिनेशन कैमरा से जिस एरिया में सर्जरी हो रही है वो एक टीवी में प्रोजेक्ट होता है।
ओके।
ठीक है, तो मेन जो सर्जरी है इसमें जो हाई डेफिनेशन कैमरा से जो मैग्निफिकेशन टीवी पे मिलता है, जिससे जिस ऑर्गन पे हम सर्जरी कर रहे हैं वो काफ़ी मैग्नीफाइड रूप में दिखता है।
जी।
ठीक है, उससे हमारी सर्जरी काफ़ी ईजी हो जाती है, सर्जन फ्रेंडली हो जाती है। और लैप्रोस्कोपी एक टेक्नोलॉजी डिपेंडेंट सर्जरी है। इट इज़ अब आगे की डेट्स में जितनी भी ओपन सर्जरीज है, जो हम कहते थे बड़े टाकों से सर्जरी होती है, वो अब ज़्यादा से ज़्यादा लैप्रोस्कोपी में कन्वर्ट हो रही है।
जी।
ये है लैप्रोस्कोपी सर्जरी।
जी। अ, कहीं ना कहीं अगर हम बात करें तो जब लोग एक लैप्रोस्कोपी सर्जरी, क्योंकि अभी कई हद तक अगर हम बात करें देहात में तो ये सर्जरी, ये प्रोसेस क्लियर ही नहीं है लोगों को, तो अभी भी लोग चीरा लगवा करके जो चीर फाड़ करने वाली जो ओपन सर्जरी है उस पर वो लोग ज़्यादा बिलीव करते हैं और लैप्रोस्कोपी सर्जरी से कहीं ना कहीं अभी भी कतराते हैं करवाने से। तो कैसे दोनों में क्या डिफ्रेंशिएट आप करना चाहेंगे?
देखिए, डेफिनेटली लैप्रोस्कोपिक सर्जरी आज के देश में बेटर है ओपन सर्जरी से। There are डेफिनेट एडवांटेजेस जो हम लैप्रोस्कोपिक सर्जरी का मानते हैं ओपन सर्जरी में।
ji.
ओपन सर्जरी में एक बड़ा कट आता है जिसकी वजह से पेशेंट को पोस्ट ऑपरेटिव ऑपरेशन के बाद पेन बहुत ज़्यादा होता है।
जी।
लैप्रोस्कोपिक सर्जरी जो दूरबीन विधि द्वारा सर्जरी जो है, इसमें चूँकि सर्जरी बहुत छोटे टाकों से होती है तो पेन बहुत कम होता है। एक दूसरी चीज़ है डायरेक्ट टिश्यू हैंडलिंग जो हम सर्जन के टर्म्स में बोलते हैं। इसमें क्या है, चूँकि व्यू जो है आपका टीवी पे है, आप दूर से ऑपरेट कर रहे हैं तो टिश्यू हैंडलिंग बहुत कम है, ठीक है।
बिल्कुल।
टिश्यू हैंडलिंग कम होने से अगेन पोस्ट ऑपरेटिव टाइम में पेन बहुत कम होता है पेशेंट को।
जी।
तीसरी सबसे अच्छी बात जो है इस सर्जरी की, अर्ली रिकवरी, मतलब पेशेंट अपने ऑपरेशन से उसको लगता ही नहीं है कि उसका मेजर ऑपरेशन हुआ है कुछ, वो बहुत मैक्सिमम से मैक्सिमम 24 आवर्स या 48 आवर्स में वो अपने घर होता है। इस जो फास्ट रिकवरी है इस सर्जरी की, ऑपरेशन के बाद पहले आपने सुना होगा कि बड़ा कट करके ऑपरेशन किया, हम 5 दिन तक अस्पताल में भर्ती थे, उसके बाद एक महीने तक हम बेड पे, घर पे भी अपने काम नहीं कर पा रहे थे।
जी। बिल्कुल।
वो दिक्कतें इस सर्जरी से नहीं आती हैं।
जी।
इस सर्जरी में पेशेंट ऐसा कहते हैं कि 7 दिन में बैक टू नॉर्मल लाइफ, 7 दिन के बाद उसको ऐसा लगेगा कि हम बिल्कुल जैसे ऑपरेशन से पहले थे, हम ऑपरेशन के बाद भी बिल्कुल वैसे हैं। और एक बहुत मेजर एडवांटेज है कॉस्मेटिकली देखने में, जैसे पहले आज के लोग अवॉइड करते हैं कि बड़ा बड़ा टाका ना आए हमारे पेट पे, तो लैप्रोस्कोपिक सर्जरी में तो मुश्किल से आधे सेंटीमीटर या 1 सेंटीमीटर का टाका होता है, तो कॉस्मेटिकली अगर बात करें तो ये सर्जरी बहुत अच्छी है।
जी, बिल्कुल। जी, तो दर्शकों को एक बार फिर से बता दें कि आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शुभ्रा गोयल, जिनके साथ आज हम बात कर रहे हैं लेप्रोस्कोपिक सर्जरी के बारे में। और डॉक्टर आपको तमाम बातें बता रहे हैं किस तरीके से ऑपरेशन जब होता है, जब ओपन ऑपरेशन होता है तो उसके क्या कुछ डिसएडवांटेज होते हैं और लेप्रोस्कोपिक सर्जरी के आज क्या एडवांटेज हमारे सामने हैं, क्यों हमें लेप्रोस्कोपिक सर्जरी क्यों आजकल इतनी ज़्यादा हम बातें कर रहे हैं इसके बारे में, क्यों आज हम ये चर्चा कर रहे हैं कि हम लेप्रोस्कोपिक सर्जरी के बारे में, क्योंकि जागरूकता का अभाव है। अभी भी अभी भी लोग ओपन ऑपरेशन के लिए ही ज़्यादा जाते हैं, जबकि ओपन ऑपरेशन में एक पेशेंट को बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, जो कि लैप्रोस्कोपिक सर्जरी एक वरदान की तरह पेशेंट के लिए सामने आई है। डॉक्टर, यहाँ पे बात करें कौन-कौन सी ऐसी बीमारियाँ हैं या किस तरीके का इलाज है जिसमें लैप्रोस्कोपिक सर्जरी होती है?
हाँ देखिए, मैं तो गायनेकोलॉजिस्ट हूँ, तो मैं गायनी के फील्ड में ही आपको ज़्यादा जानकारी या दर्शकों को जानकारी देना चाहूँगी।
जी। जी।
गायनी में देखिए आज के डेट में हम ये कह सकते हैं जो सारी सर्जरी जो ओपन से हो सकती है वो लैप्रोस्कोपी से हो सकती है। इसमें मैं कुछ नाम करना चाहूँगी जो बहुत कॉमनली डन सर्जरीज है गायनी में, जैसे हिस्टेरेक्टमी, जैसे कहते हैं बच्चेदानी निकालना।
जी।
ये सर्जरी एब्डोमिनल भी हो सकती है, चीरा कट करके भी हो सकती है, वेजाइनल भी हो सकती है और लैप्रोस्कोपिक भी हो सकती है।
जी।
लैप्रोस्कोपी ये एक सर्जरी है जो लैप्रोस्कोपी में हम पेशेंट को हर मतलब दूसरे दिन हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर सकते हैं। एक बहुत कॉमनली सुना होगा फाइब्रॉइड, रसौली का ऑपरेशन।
बिल्कुल।
रसौली का ऑपरेशन भी इस तकनीक द्वारा पॉसिबल है। तीसरा जो औरतों की बहुत कॉमन बीमारियां हैं जैसे ओवेरियन सिस्ट हुआ, एंडोमेट्रियोसिस हुआ, ये सारी सर्जरी लैप्रोस्कोपी के थ्रू हो सकती हैं।
एक बहुत कॉमनली आपने सुना होगा फेलोपियन ट्यूब बंद ट्यूब बंद होना, ये इसको लैप्रोस्कोपी के द्वारा हम ट्यूब खोलते हैं, ठीक है, इससे आगे बच्चे होने के जो चांसेस होते हैं वो ज़्यादा बढ़ते हैं।
जी।
ये सर्जरी सारी गायनी में हो सकती है। एक अलग सर्जरी जो गायनी में मैं और बताऊँ वो हिस्ट्रोस्कोपी है। हिस्ट्रोस्कोपी भी एक तरह की दूरबीन विधि द्वारा सर्जरी होती है, जिसमें हम बच्चेदानी के अंदर जाके देखते हैं कि कोई कारण, कोई उसके अंदर रसौली, कोई एडहेशन, कोई फॉरेन बॉडी, ये सब तो नहीं है। ये हिस्ट्रोस्कोपी भी सर्जरी गायनी के लिए एक तरह से बून है। इसमें फर्टिलिटी इन्हांसिंग सर्जरी की हम बात करें, जिसमें पेशेंट की जो पेशेंट आते हैं जो इनफर्टिलिटी से प्रभावित है, जो बांझपन जिसको हम बोलते हैं, उससे जो पेशेंट हिस्ट्रोस्कोपी है उसमें हम पूरे उनकी जो बच्चेदानी है उसके अंदर की कैविटी देखते हैं, कैविटी में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कैविटी इन्हांसमेंट भी करते हैं।
जी। जी।
ये सारी सर्जरीज हिस्ट्रोस्कोपी द्वारा पॉसिबल है। और लैप्रोस्कोपी में जैसे मैंने आपको बताया, बच्चेदानी निकालने का ऑपरेशन, फाइब्रॉइड रसौली का ऑपरेशन जिसको हम माइमेक्टमी बोलते हैं, ओवेरियन सिस्ट हुआ जो पानी की गांठें बन जाती हैं, एंडोमेट्रियोसिस हुआ, ये सारी सर्जरी आपने सुना होगा, नलों में बच्चा ठहर जाना, एक्टॉपिक प्रेगनेंसी, ये सारे के सारे लैप्रोस्कोपी द्वारा पॉसिबल हैं।
जी। जी। डॉक्टर, लैप्रोस्कोपिक सर्जरी कितने परसेंट हम लोग सेफ मान सकते हैं कि ये सेफ सर्जरी प्रोसेस है?
देखिए, वो डिपेंड करता है केस टू केस बेसिस पे, बट डेफिनेटली अगर सर्जन एक अच्छी जगह से ट्रेंड है, इक्विपमेंट्स आपके पास अच्छे हैं, it is basically a very technology dependent surgery.
जी।
तो आप if you have a good setup, if you have a good team, team of doctors, good team includes anaesthetist also, बेहोशी के डॉक्टर हैं वो आपके हैं, तो इस केस में आप ये मान के चलिए जितना रिस्क एक ओपन सर्जरी में होता है उतना ही लैप्रोस्कोपी में ही रिस्क होता है।
बिल्कुल। जी।
और कंसिडरिंग द फैक्ट कि एडवांटेज बहुत ज़्यादा है सर्जरी के, आप अगर माने तो आप फ़ायदे देखिए तो बहुत ज़्यादा है।
जी।
इसमें सर्जन की ट्रेनिंग, उसका एक्सपीरियंस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होता है जो एक कॉम्प्लिकेशन रेट डिफाइन करता है किसी केस में।
जी। आ, तो डॉक्टर क्या मान सकते हैं जो ओपन ओपन ऑपरेशन करते हैं, जो सर्जन ओपन ऑपरेशन करते हैं, वो लैप्रोस्कोपिक सर्जरी भी कर सकते
नहीं, देखिए लैप्रोस्कोपिक सर्जरी के लिए डेडिकेटेड एक ट्रेंड सर्जन होना चाहिए, क्योंकि एक ये ये सर्जरी ओपन सर्जरी से बिल्कुल डिफरेंट है। इसमें हम चूँकि टिश्यू की डायरेक्ट हैंडलिंग नहीं करते हैं, this surgery is dependent on hand eye coordination. आप टीवी पे देखते हैं और हैंड से सर्जरी करते हैं, तो इसमें सर्टि आपको एक सर्जन जो होता है उसको आइडियली एक लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग के लिए जाना चाहिए, जिसमें प्रॉपरली वो सर्टिफाइड हो कि हाँ नाउ वो अब इतना कॉम्पिटेंट है कि वो केसेस कर सकता है।
हैं? बिल्कुल। बिल्कुल। तो दर्शकों को एक बार फिर से बता दें कि आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शुभ्रा गोयल, जिनके साथ आज हम बात कर रहे हैं लैप्रोस्कोपिक सर्जरी के बारे में। और डॉक्टर ने बताया किस तरीके से लैप्रोस्कोपिक सर्जरी होती है, किस किस गायनिक में, यानी कि जो स्त्री रोग विशेषज्ञ हैं वो भी आज हमारे साथ में हैं, क्योंकि गायनेकोलॉजिस्ट भी हैं, लैप्रोस्कोपिक सर्जन भी है। तो उन्होंने बताया कि किस तरीके से लैप्रोस्कोपिक सर्जरी आपके साथ आपके लिए एक वरदान साबित होती है, कौन-कौन सी ऐसी तकलीफ़ें हैं, कौन-कौन सी ऐसी परेशानियां हैं जिनसे आप छुटकारा पा सकते हैं लैप्रोस्कोपिक सर्जरी करा के। लेकिन डॉक्टर एक्सपीरियंस्ड होना चाहिए, डॉक्टर जो है वो डेडिकेटेड होना चाहिए और साथ में एक एक्सपर्ट जो एडवाइस होती है वो बेहद ज़रूरी है। डॉक्टर यहाँ पे बात करें, ये लैप्रोस्कोपिक सर्जरी के एडवांटेजेस तो बहुत सारे हैं, पर क्या कोई लिमिटेशंस भी हैं, उसके बारे में पूछना चाहेंगे।
लिमिटेशंस देखिए, बेसिकली ये सर्जरी जनरल एनेस्थीसिया में होती है, क्योंकि हम पेट पेशेंट के पेट में गैस डालते हैं।
जी।
टेक्नोलॉजी जैसे मैंने बताया बहुत टेक्नोलॉजी डिपेंडेंट सर्जरी है।
बिल्कुल।
टेक्नोलॉजी सिर्फ इसलिए आई है क्योंकि पेशेंट को पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड में बहुत अच्छी फास्ट रिकवरी मिले।
जी।
तो एक लिमिटेशन ये होती है कि थोड़ा सा कॉस्ट वाइज ज़्यादा होता है ये सर्जरी, because instrument dependent है, इंस्ट्रूमेंट्स थोड़े से हाई टेक्नोलॉजी वाले हैं।
जी।
दूसरा ये है कि <clears throat> जनरल एनेस्थीसिया में होती है सर्जरी, तो पेशेंट का एक पीएससी चेकअप, जैसे प्री एनेस्थेटिक चेकअप कहते हैं, वो ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि पेशेंट पूरा दो जितने देर सर्जरी होती है पूरा बेहोश कर देगा। आपने सुना होगा कि रीढ़ की हड्डी में इंजेक्शन दे के आधा बेहोश किया, इसमें हम पेशेंट को पूरा बेहोश करते हैं, तो पेशेंट को एक एनेस्थीसिया, उसकी फिटनेस लेवल हमें सर्जरी से पहले ज़रूर चेक करनी होती है।
जी।
वो आइडियली सारे सर्जरीज में चेक होती है, बट चूँकि जनरल एनेस्थीसिया थोड़ा सा हाई रिस्क होता है तो पेशेंट की एक PSC checkup, pre anaesthetic checkup ज़रूर होना चाहिए ऐसे केसेज में।
जी। जी। अ, डॉक्टर एक सर्जरी करते टाइम, लैप्रोस्कोपिक सर्जरी करते टाइम क्या कुछ सावधानियां एक डॉक्टर की तरफ से बरतता है, वो भी पूछना चाहेंगे।
ये डॉक्टर को देखिए आइडियली तो ये है कि प्री ऑप में पेशेंट को थॉरली इवेलुएटेड होना चाहिए, ठीक है, कि आप किस पार्ट पे सर्जरी करना चाह रहे हैं, ठीक है। अगर आपको लगता है ये सर्जरी थोड़ी हाई रिस्क है या फिर इंट्रा ऑप कोई और कोई आपको हो सकता है आपको डिसीजन चेंज करना पड़े, तो इन सारी चीज़ों को आपको पेशेंट के लिए पहले से प्रिपेयर करना पड़ेगा, उनको आपको इस वे में काउंसिल करना पड़ेगा कि हम लैप्रोस्कोपिक सर्जरी कर रहे हैं, बट हो सकता है अंदर एक बार जब हम टेलीस्कोप डालते हैं तो हमें कभी कभी कुछ डिफिकल्टी लगती है कि हो सकता है ये सर्जरी लैप्रोस्कोपी से ना हो।
जी। जी।
इन that case हमें पेशेंट को एक बार ज़रूर बताना चाहिए कि कुछ परसेंट चांस है कि हो सकता है अगर लैप्रोस्कोपी में कुछ दिक्कत आती है तो हम इसको ओपन भी कन्वर्ट कर सकते हैं, बट वो डेफिनेटली एक सर्जन के एक्सपीरियंस पे डिपेंड करता है। और प्री ऑपरेटिव में अगर पेशेंट को हम काउंसलिंग करके रखते हैं तो पेशेंट एज सच प्रॉब्लम भी नहीं करता है, अगर उसको हम बताएं कि लैप्रोस्कोपी में कुछ दिक्कत है और हमें केस हो सकता है ओपन करना पड़ जाए।
जी। जी। अ, डॉक्टर ये तो एक अ, डॉक्टर की तरफ से क्या-क्या सावधानियां बरती जाएं इसके बारे में आपने बताया। एक पेशेंट की तरफ से क्या कुछ सावधानियां पहले और बाद में बरती जाएं, ये भी पूछना चाहेंगे।
देखिए पहले तो ऐसा कुछ आ, अलग से सावधानियों की ज़रूरत नहीं है, वो तो डॉक्टर जैसे उसको काउंसिल किया जो उसकी बीमारी है।
जी।
बाद में देखिए जो पहले हम कहते थे कि पहले ऑपरेशन में आप खा, आपने सुना होगा ऑपरेशन हुआ, हम दो तीन दिन तक खाना नहीं खा रहे हैं, हम पी नहीं, वो सब लिमिटेशंस इस सर्जरी में नहीं है। इस सर्जरी में आप अगर डिपेंडिंग ऑन सर्जरी आपने क्या की है, अगर माइनर सर्जरी है तो सिक्स आवर्स के बाद आप पेशेंट को ओरली अलाउ कहते हो, और माइनर सर्जरी जैसे एक्टॉपिक हुआ, डायग्नोस्टिक हुआ, ओवेरियन उस दिन हम सेम डे पेशेंट को after eight to ten hours of hospital stay हम डिस्चार्ज भी कर सकते हैं, ठीक है।
जी।
तो पेशेंट को एज सच मेजर कोई लिमिटेशंस नहीं है, वो अपने नॉर्मल काम को भी ज्वाइन कर सकता है सेवन डेज आफ्टर।
the surgery.
बिल्कुल। तो दर्शकों, आपने सुना किस तरीके से लैप्रोस्कोपी सर्जरी आपके लिए एक वरदान साबित हो सकती है। बीमारी में एक बीमारी से निजात दिलाने का एक तरीका है। ऑपरेशन जो होते हैं, जो चीड़ फाड़ यानी कि जो ओपन ऑपरेशन होते हैं, उनको कहीं ना कहीं रिप्लेस कर दिया है लैप्रोस्कोपी सर्जरी ने। और किस तरीके से लैप्रोस्कोपी सर्जरी की जाती है इसके बारे में आपको डॉक्टर डॉक्टर शुभ्रा गोयल लगातार जानकारी दे रही हैं और आपको बता रही हैं तमाम हेल्थ टिप्स। यहाँ पर डॉक्टर, यहाँ पर बात करें एक हेल्थ की, जो क्योंकि आजकल बीमारियाँ इतनी ज़्यादा बढ़ गई हैं, क्योंकि आप एक गायनेकोलॉजिस्ट हैं, महिलाओं की सेहत की अगर हम बात करें तो क्यों ये बीमारियां लगातार बढ़ रही हैं? सिस्ट की प्रॉब्लम है और बांझपन की दिक्कत है, कहीं ना कहीं जो लाइफस्टाइल डिजीजेज हैं वो महिलाओं में थोड़ी ज़्यादा देखने को मिल रही हैं। तो क्या महिलाएं अपनी सेहत पर ध्यान नहीं देती या किस तरीके से उन्हें अपने आप को रखना चाहिए, इसके बारे में पूछना चाहेंगे।
देखिए, डेफिनेटली पहले से इनफर्टिलिटी बोले आप या फिर हार्मोनल रिलेटेड प्रॉब्लम्स फीमेल्स में ज़्यादा बढ़ गई हैं।
जी।
इसके दो तीन कारण, एक तो है हमारा थोड़ा सोसाइटी में स्ट्रेस लेवल भी बढ़ गया है, अब ज़्यादा वुमेन वर्किंग क्लास में आ गई हैं, तो it is not like that working class के साथ भी थोड़ा सा स्ट्रेस है उनको, बाहर का भी स्ट्रेस है, घर का भी स्ट्रेस में थोड़ा सा वो अपने हेल्थ को नेग्लेक्ट करती हैं और थोड़ा सा लाइफ स्ट्रेस की वजह से हमारा खाना पीना जो होता है वो भी शायद प्रॉपर बैलेंस डाइट के फॉर्म में नहीं हो पाता है, तो उससे भी थोड़ा अननेसेसरी वेट गेन बढ़ना और ये सारे वेट गेन, हार्मोनल इम्बैलेंसेस और सब्सिक्वेंटली इनफर्टिलिटी, ये सारे आपस में रिलेटेड हैं।
जी। जी। बिल्कुल।
थोड़ा सा हमें एक होता है कि एक अपनी एक बैलेंस लाइफस्टाइल मेंटेन करनी है जिसमें एक balance diet, some form of exercise बहुत ज़रूरी है औरतों को एक्सरसाइज करना। औरतें कहती जी हम घर का सारा काम करते रहते हैं, हमें एक्सरसाइज की क्या ज़रूरत है।
जी।
ऐसा नहीं है। एक्सरसाइज जो आधे घंटे एक्सरसाइज एक घंटा आप अपने बॉडी को देते हैं वो डेडिकेटेड आपके लिए वो एक्सरसाइज होती है। वो आपके न सिर्फ फिजिकल कंडीशन को ठीक करती है, आपके मेंटल कंडीशन को भी स्ट्रेंथन करती है। वो एक एक घंटा आप अपने बॉडी को दे रहे हो स्ट्रेस रिलीफ करने के लिए, उसके आपको फ़ायदे नज़र आएंगे।
बिल्कुल। तो दर्शकों, डॉक्टर शुभ्रा गोयल के साथ हमारी चर्चा यूं ही रहेगी जारी, पर यहाँ हमें रुकना होगा एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम सी हेल्थ में और आपके साथ मैं हूं डॉली भाटिया। दर्शकों, आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शुभ्रा गोयल, जो कि गायनेकोलॉजिस्ट हैं, साथ ही लैप्रोस्कोपिक सर्जन भी हैं, जिनके साथ आज हम बात कर रहे हैं लैप्रोस्कोपी सर्जरी के बारे में। क्या है ये सर्जरी, दूरबीन विधि द्वारा सर्जरी एक बहुत कॉमन टर्म हो गया है, पर क्या है ये सर्जरी, कैसे होती है और क्या इसमें मिसकंसेप्शन है, इस इन सभी चीज़ों को क्लियर कर रहे हैं आज डॉक्टर शुभ्रा गोयल। मैम, एक बार फिर से आपका स्वागत करना चाहेंगे ब्रेक के बाद, क्योंकि मैम अभी हम लोग बात कर रहे हैं लैप्रोस्कोपी सर्जरी पे, आज, आज हम फोकस कर रहे हैं कि क्या है ये, ताकि जो मिसकंसेप्शन है हमारे समाज में वो निकल सके।
यहाँ पे आपने बात बात की थी कि क्योंकि गायनेकोलॉजिस्ट हैं आप, तो एक इनफर्टिलिटी के केस में भी लैप्रोस्कोपी सर्जरी होती है। पर यहाँ पे मैं पूछना चाहूँगी कि लैप्रोस्कोपी जो सर्जरी हो रही है इनफर्टिलिटी के केस में, तो इनफर्टिलिटी के सबसे पहले कारण क्या है? ऐसे क्या-क्या कारण हैं? हम फीमेल से शुरुआत करेंगे कि इनफर्टिलिटी का उसे सामना करना पड़ता है।
देखिए इन्फर्ट के तो कॉजेज़ वैसे हम हमेशा मेल फैक्टर को भी साथ में इवैल्यूएट करते हैं।
जी।
अगर हम अपनी टॉक फीमेल फैक्टर पे रेस्ट्रिक्ट करें तो फीमेल्स में जो कॉमन कॉजेज़ हैं इनफर्टिलिटी के, उसमें एक सुना होगा अपने ट्यूब्स बंद होना, ठीक है। एक होता है अंडे ना बनना, एनोवुलेशन जिसको हम बोलते हैं।
जी।
एनोवुलेशन तो देखिए हम मेडिकल ट्रीटमेंट से कर ठीक करते हैं उसको, ठीक है। तीसरा होता है पुअर ओवेरियन रिजर्व, कि हमारे अंडे खुद से नहीं बन रहे हैं बॉडी में, उसके लिए भी हम मेडिकल मैनेजमेंट या एग डोनर एग सर्विसेज हैं, ठीक है।
जी।
तीसरा होता है फाइब्रॉइड, अगर कॉज है इनफर्टिलिटी का, रसौली, ठीक है। एक कारण होता है एंडोमेट्रियोसिस, एक बीमारी होती है जिसमें वो भी बहुत कॉमन कॉज है इनफर्टिलिटी का। तो इसमें से आप फाइब्रॉइड जो है, अगर किसी को रसौली है और उसकी वजह से बच्चे नहीं हो रहा है, बच्चेदानी की अगर रसौली है, तो ये हम लैप्रोस्कोपी से रिमूव कर सकते हैं ट्यूमर।
जी।
लैप्रोस्कोपी से डेफिनेटली फ़ायदा ये है, जैसे हमने पहले भी आपको बताया, बहुत स्मॉल कट्स होते हैं, बहुत जल्दी रिकवरी होती है। और इनफर्टिलिटी वाले पेशेंट्स में सबसे इंपॉर्टेंट एडवांटेज लैप्रोस्कोपी का ये है कि एडहेशंस नहीं होते। जैसे हम ओपन सर्जरी करते हैं तो हम डायरेक्ट टिश्यूज़ की हैंडलिंग होती है, तो ऑपरेशन के बाद सारे आसपास के जो ऑर्गन होते हैं वो जाके अंडेदानी या बच्चेदानी पे चिपक जाते हैं, जिससे कि इनफर्टिलिटी खुद हो, और हो जाती है।
जी।
तो हमें मैक्सिमम से मैक्सिमम केसेस में, इनफर्टिलिटी के केसेस में हमेशा हमारा टारगेट होना चाहिए कि मैक्सिमम लैप्रोस्कोपी से करें, हम ओपन से बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि जो ये जो रसौलियाँ निकल रही है, इसके बाद हमें बच्चेदानी अंडेदानी इतनी अच्छी रखनी होती है कि ताकि बच्चे महिला को आगे प्रेगनेंसी करने में दिक्कत ना हो।
जी। जी।
दूसरी चीज़ जो लैप्रोस्कोपी से हम कर सकते हैं, जैसे फैलोपियन ट्यूब जो बंद होती है, ट्यूब्स को खोलना, ठीक है, वो लैप्रोस्कोपी से इसके प्रोसेस होता है ट्यूबल कैनुलेशन।
जी।
पहले हम डाई डाल के देखते हैं कि ट्यूब खुली है कि नहीं, अगर बंद है तो उनको हम एक इंस्ट्रूमेंट पतले से तार होता है उससे ट्यूब्स को भी खोलने की कोशिश करते हैं।
बिल्कुल।
ये तीसरी जो चीज़ हमने बताया आपको, सिस्ट। सिस्ट का ऑपरेशन, जैसे ओवेरियन सिस्ट है, एंडोमेट्रियोसिस है, ये अंडेदानी में होती है ये सिस्ट। जब ये सिस्ट अंडेदानी में होती है तो अंडे ठीक से नहीं बन पाते हैं, या एक कॉज ऑफ इनफर्टिलिटी भी ये होती है, एंडोमेट्रियोसिस जैसे बताया।
जी।
इसमें हमें लैप्रोस्कोपी से डेफिनेटली बहुत ज़्यादा एडवांटेज है as compare to open surgery. Laparoscopy से हमारा एक तो टिश्यू हैंडलिंग मिनिमल है, तो हम पोस्ट ऑपरेटिव एडहेशंस प्रिवेंट कर रहे हैं। दूसरा हमारा टारगेट होता है कि इसमें मैक्सिमम से मैक्सिमम डिजीज पार्ट है, जो सिस्ट है वो निकले, ओवरी मैक्सिमम से मैक्सिमम बच जाए, ताकि आगे महिला को गर्भ धारण करने में कोई दिक्कत नहीं होनी होनी चाहिए।
बिल्कुल। दिक्कत ना हो। जी।
तो लैप्रोस्कोपी से हमारा मेन टारगेट यही होता है कि डिजीज पार्ट निकालें, अच्छे से यूट्रस ओवरी को हम छोड़ें ताकि उसको आगे कंसीव करने में प्रॉब्लम ना हो।
जी। अ, क्योंकि मैम अभी हमने आपने बताया कि इस तरीके से रसोली को निकालने में भी लैप्रोस्कोपी सर्जरी आजकल फ़ायदेमंद है और की जा रही है, लेकिन रसोली कई बार बन जाती है कई बार महिलाओं में, तो क्या हर बार लैप्रोस्कोपी सर्जरी हो सकती है?
देखिए, रसौली जब बनती है तो हर रसौली को निकालने की पहली बात तो ज़रूरत नहीं होती है। एक दो तरह की रसौली होती है, एक होती है कैंसरस, एक होती है नॉन कैंसरस। कैंसर वाली तो हमें निकालनी ही निकालनी, जो नॉन कैंसरस है फाइब्रॉइड जिसको हम बोलते हैं, जो कि वन ऑफ द बहुत कॉमन कॉज है इनफर्टिलिटी का, उसको अगर वो यूट्रस के अंदर आ रहा होता है और वो इनफर्टिलिटी कॉज कर रहा होता है तो हम इसको निकालते हैं।
जी। जी।
डेफिनेटली हमारा एम इसमें यही होता है कि हम सिर्फ रसौली निकालें, बच्चेदानी को कम से कम मिनिमल हैंडलिंग हो ताकि उसको डैमेज कम हो।
बिल्कुल।
तो और डेफिनेटली एक बार जिस बच्चेदानी के अंदर फाइब्रॉइड बन गया वो हमेशा चांस होता है कि दोबारा वो बच्चेदानी फाइब्रॉइड बना सकती है। बट चूंकि हमारे पास पेशेंट इन्फर्ट के साथ आया है, बांझपन के साथ आया है, उसको तो अभी प्रेगनेंसी चाहिए। हम जैसे ही फाइब्रॉइड निकालते हैं नेक्स्ट टू थ्री मंथ्स में हम उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट कर देते हैं। डेफिनेटली ये रिस्क तो हमेशा रहता है कि जब एक बार फाइब्रॉइड निकाला तो उस यूट्रस की टेंडेंसी है फाइब्रॉइड बनाने की, वो दोबारा हो सकता है।
जी।
तो हम इमीडिएटली पेशेंट को काउंसिल करते हैं कि आप अब अपना next level of treatment immediately इसके बाद स्टार्ट कर लें। ज़्यादा गैप करेंगे तो रसौली डेफिनेटली दोबारा हो जाएगी।
बिल्कुल। जी। अ, ये तो मैम हमने फीमेल फैक्टर्स की बात की कि क्या फैक्टर्स होते हैं जिसकी वजह से इनफर्टिलिटी होती है और लैप्रोस्कोपी सर्जरी किस तरीके से कारगर है। मेल फैक्टर्स की अगर हम बात करें तो क्या मेल फैक्टर्स भी ऐसे कौन-कौन से होते हैं जिसमें लैप्रोस्कोपी सर्जरी फ़ायदेमंद?
देखिए, मेल इनफर्टिलिटी थी तो ideally male andrologist should deal.
जी।
ठीक है, हम पेशेंट लाइक we evaluate, अगर हमें कुछ कॉज लगता है उस पर में कम काउंट आते हैं या फिर काउंट में कुछ दिक्कत होती है, हम पेशेंट को जनरली यूरोलॉजिस्ट को ही रेफर कर देते हैं। I am a gynae laparoscopic surgeon, तो मैं जनरली फीमेल्स की ही लैप्रोस्कोपिक सर्जरी को डील करती हूँ।
बिल्कुल। अ, अगर मैम बेसिकली हम लोग बात करें, अगर हम महिलाओं से संबंधित ये या फिर प्रेगनेंसी से संबंधित या इनफर्टिलिटी की बात ना करके अगर हम बेसिकली बात करें लैप्रोस्कोपी सर्जरी की, और अगर एक बार लैप्रोस्कोपी सर्जरी हो चुकी है तो क्या दोबारा भी हो सकती है? क्या ये कितने परसेंट सेफ है?
हाँ बिल्कुल, अगर एक बार लैप्रोस्कोपिक सर्जरी, यही तो एडवांटेज है लैप्रोस्कोपिक सर्जरी का, एक बार जब सर्जरी होती है कितनी बार तो हम दोबारा जब लैप्रोस्कोपिक सर्जरी करने जाते हैं ऐसा लगता ही नहीं कि पहले कोई सर्जरी हो चुकी है, कि इतने कम एडहेशंस होते हैं। अगर इफ़ अगर सर्जरी अच्छे हैंड्स, अच्छे सर्जन्स के द्वारा की गई है तो कभी ऐसा लगता ही नहीं है कि इस पेशेंट से पहले के पहले कोई सर्जरी भी हो रखी है।
जी।
इतनी बार हम बहुत बार, क्योंकि चूंकि ये सारे कंडीशंस जैसे मैंने आपको बताया फाइब्रॉइड, रसौली, सिस्ट, इसमें हमारा मेन टारगेट होता है डिजीज़ को हटाना, ऑर्गन को छोड़ना, तो ये रिकरेंट कंडीशन है, दोबारा भी हो सकती हैं। तो जब भी अगर कभी दोबारा भी ज़रूरत पड़े लैप्रोस्कोपी की, तो हमने काफ़ी बार देखा है कि वो पेल्विस या फिर उस ऑर्गन को बताइए बिल्कुल ऐसा ही होता है जैसे लग रहा है पहली बार सर्जरी कर रही हो।
बिल्कुल। अ, मैम क्योंकि आप एक डॉक्टर हैं, गायनेकोलॉजिस्ट हैं, तमाम तरीके के पेशेंट्स आपसे रोज़ मिलते हैं, क्या आपने ऐसे पेशेंट्स भी देते देखे हैं जो आपको आपने अगर उन्हें बताया कि लैप्रोस्कोपिक सर्जरी होनी है और वो मना कर देते हैं कि नहीं हमें ओपन सर्जरी ही कराएंगे?
हाँ डेफिनेटली जो पेशेंट बहुत ज़्यादा अवेयर नहीं है लैप्रोस्कोपी के एडवांटेज के बारे में।
जी।
हाँ, वो वो एक माइंडसेट से आता है कि नहीं जी हम तो ऑपरेशन हमारे से आज से 20 साल पहले ओपन सर्जरी से हो रहे थे तो हमें ओपन से ही कराना है। और एक पेशेंट का थोड़ा सा मिथ भी है कि लैप्रोस्कोपी सर्जरी में सब कुछ बाहर नहीं निकल पाता, क्योंकि उसने देखा इतना बड़ा ट्यूमर है और टाका तो इतना छोटा आया है तो ट्यूमर निकला कैसे?
जी।
उसका एक सबसे बड़ा डाउट जो होता है कि ट्यूमर निकला कैसे।
बिल्कुल।
लेकिन पेशेंट को ये नहीं पता आज टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई है, इतने मॉर्सलेटर्स होते हैं, ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिससे कि हम वो जितना बड़ा रसौली है उसको cut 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 करके स्मॉल स्मॉल पीसेस में बाहर निकाल लेते हैं।
बिल्कुल।
हम्म, तो पेशेंट को एक डेफिनेटली अभी भी पेशेंट को सारे एडवांटेजेस नहीं पता है लैप्रोस्कोपी के।
जी, तो दर्शकों को एक बार फिर से बता दें कि आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शुभरा गोयल, जो कि आपको बता रहे हैं लैप्रोस्कोपी सर्जरी के एडवांटेज और किस तरीके से लैप्रोस्कोपी सर्जरी के जो मिथ हैं, यानी जो भ्रांतियां फैली हुई हैं, उनको दूर कर रही हैं। अवेयरनेस की बहुत कमी है, यही अवेयरनेस, यही जागरूकता फैलाने के लिए आज डॉक्टर शुभरा गोयल हमारे साथ में हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। डॉक्टर ने बताया किस तरीके से लैप्रोस्कोपी सर्जरी एक वरदान के रूप में साबित है, इनफर्टिलिटी के फैक्टर्स के रूप फैक्टर्स को दूर करती है, फैक्टर्स को खत्म करने का काम करती है। सिस्ट, पॉलीसिस्ट, जो हम सिस्ट के बारे में बात करते हैं, महिलाओं में होने वाली जो समस्या है उसको कहीं ना कहीं लैप्रोस्कोपी सर्जरी द्वारा हल किया जाता है और काफ़ी अच्छी सर्जरी है ये। ओपन ऑपरेशंस और लैप्रोस्कोपी सर्जरी आज कहीं ना कहीं ओपन ऑपरेशन को रिप्लेस कर रही है और बहुत अच्छे रिजल्ट्स दे रही है। डॉक्टर, यहाँ पे एक बार फिर से आपके साथ में फ़ायदे डिस्कस करना चाहेंगे दर्शकों के साथ, क्या कुछ ऐसे एडवांटेज हैं जिसके बारे में आज हम बात कर रहे हैं? और जब भी हम कोई क्लिनिक के सामने से गुजरते हैं तो उस पर बेसिकली लिखा रहता है, पहले ओपन ऑपरेशन लिखा रहता था, लेकिन अब लैप्रोस्कोपी सर्जरी यानी दूरबीन विधि द्वारा ऑपरेशन ये लिखा सा रहता है। तो ये जब इतना प्रचार हो रहा है इसका, इतनी सेफ सर्जरी है, तो इसके एडवांटेज जानना भी उतना ही बेहद ज़रूरी हो जाता है।
देखिए, एडवांटेज तो काफ़ी है ओपन सर्जरी के ऊपर लैप्रोस्कोपिक सर्जरी के। सबसे इम्पोर्टेंट जैसे मैंने आपको बताया, वेरी स्मॉल कट सर्जरी, ठीक है, कॉस्मेटिकली बहुत अच्छा है, पेशेंट को पता ही नहीं चलता है अगर आप जैसे कि हाँ उसके स्कार नहीं दिखते आजकल, स्पेशली यंग फीमेल्स जो आते हैं उनके लिए बहुत बड़ा बून है लैप्रोस्कोपिक सर्जरी, जो कॉस्मेटिकली बहुत ज़्यादा कंसर्न है अपनी सर्जरी को लेके।
बिल्कुल। जी, कि उसकी सर्जरी है, जी। बिल्कुल।
दूसरा सबसे है कि इसमें पेन बहुत कम होता है पेशेंट को, जो रिकवरी होती है, जैसे पोस्ट ऑप रिकवरी हम कहते हैं, जैसे पहले आपने सुना होगा कट बड़े चीरे से ऑपरेशन हुआ, फिर हम दो तीन दिन तक दर्द पे रहे, हम उठ ही नहीं पाए अपने बेड से, इतना इतना पेन था।
जी। जी।
इस इस ऑपरेशन में पेशेंट अगर माइनर ऑपरेशन है तो सिक्स आवर्स के बाद उठ के खुद से पेशाब करने जाता है और 24 घंटे में उसकी छुट्टी हो जाती है। मेजर अगर बच्चेदानी निकालने का ऑपरेशन है तो 48 घंटे में उसकी छुट्टी हो जाती है। और सबसे इंपॉर्टेंट है हॉस्पिटल स्टे बहुत शॉर्ट होता है। देखिए हाँ, तो दो दिन में इतनी मेजर सर्जरी, इतनी बड़ी सर्जरी हो रही है, जो पहले लोग पाँच पाँच छः छः दिन अस्पताल में रहते थे और एक महीने तक का घर पे परहेज करते थे, वो नहीं है इसमें।
बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल।
अड़तालीस घंटे में आप अपने घर पे हैं और सात दिन बाद आप अपने घर बिल्कुल अपने नॉर्मल वर्क पे जैसे हैं वैसे महसूस कर जा सकते हैं।
बिल्कुल, क्योंकि कोई भी अस्पताल में रहना नहीं चाहता और सबसे पहले जब पेशेंट एडमिट होता है तो यही सवाल होता है कि डॉक्टर डिस्चार्ज कब होगा पेशेंट।
नहीं चाहता है। हम्म।
तो ये काफ़ी अच्छी सर्जरी है और इसके लिए जो तमाम भ्रांतियां हैं वो आज उनको दूर किया डॉक्टर शुभरा गोयल ने। मैम, यहाँ पर चलते चलते आपसे थोड़ा सा प्रेगनेंसी के बारे में जानना चाहेंगे, क्योंकि जब गायनेकोलॉजिस्ट हमारे साथ में मौजूद हैं तो दर्शकों को इससे अच्छा और मौका क्या मिलेगा ये जानने के लिए कि प्रेगनेंसी के ऊपर एक छोटी सी बात आपसे जानना चाहेंगे, किस तरीके से ये जो नौ महीने होते हैं, जो थ्री ट्राइमेस्टर होते हैं, उनमें किस तरीके से एक पेशेंट को डील करना चाहिए, या हम यूँ कहें क्योंकि ये एक बीमारी तो नहीं है, ये तो एक नॉर्मल प्रोसेस है, तो किस तरीके से एक महिला को डील करना चाहिए?
ये आपने एक बहुत अच्छी लाइन बोली कि ये नॉर्मल प्रोसेस है। पेशेंट को ये समझना कि प्रेगनेंसी एक नॉर्मल प्रोसेस है, आज की डेट में बहुत डिफिकल्ट है पेशेंट को कन्विंस करना।
जी।
पेशेंट इसको बीमारी मान के ही आता है। हमें एज अ डॉक्टर हमारा रोल है कि हम उसको ये फील कराएं कि प्रेगनेंसी एक नॉर्मल कंडीशन है। नेचर की तरफ से आप मेंट हो प्रेग्नेंट होने के लिए, आप नेचर की तरफ से मेंट हो नॉर्मल लेबर में जाने के लिए एंड नॉर्मल डिलीवर होने के लिए।
बिल्कुल।
हम एज अ ऑब्स्टेट्रिशियन का रोल वहीं पे आता है जहाँ पे हमें लगता है कि आपकी प्रेगनेंसी नॉर्मल से एबनॉर्मल फेज में जा रही है, जहाँ जिसको हम मेडिकल टर्म्स में कहते हैं कि प्रेगनेंसी लो रिस्क से हाई रिस्क में जा रही है।
बिल्कुल। हाई रिस्क पे जा रही है। जी।
ठीक है, तो एक प्रेगनेंसी में आप देखिए, एक तो मिथ था पहले कि हम तीसरा महीना चौथा महीना पूरा हो जाएगा फिर ही हम डॉक्टर के पास जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
बिल्कुल।
अब जैसे ही आपके डेट्स ओवर ड्यू होते हैं, आप टेन फिफ्टीन डेज में फर्स्ट विजिट आप अपने गायनेकोलॉजिस्ट अपने ऑब्स्टेट्रिशियन से मिलिए, वो आपको रूटीन बेसिक टेस्ट और एक एक अल्ट्रासाउंड ज़रूर एडवाइज्ड है फर्स्ट ट्राइमेस्टर में।
जी।
और ऐसा नहीं कि हम प्रेगनेंसी में बहुत फ्रीक्वेंटली देखते हैं, जो अगर आपकी प्रेगनेंसी बिल्कुल नॉर्मल चल रही है तो सेवन मंथ्स तक आपको पर मंथ दिखाना है, सेवन मंथ्स के बाद आपको हर फिफ्टीन डेज में दिखाना है, between seven months and eight months, और एट मंथ्स के बाद हर वीक दिखाना होता है।
जी।
पेशेंट को लगता है एक बार डॉक्टर के पास आए, डॉक्टर बहुत जल्दी जल्दी बुलाते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपकी प्रेगनेंसी नॉर्मल रूप में चल रही है तो आपकी फ्रीक्वेंसी ऑफ विजिट यही होती है। अब अल्ट्रासाउंड की बात करें तो आइडियली सिर्फ अगर लो रिसोर्स सेटिंग में बात करें तो एक ही अल्ट्रासाउंड ज़रूरी है, जिसको हम लेवल टू अल्ट्रासाउंड कहते हैं, जो कि पाँचवें महीने में होना चाहिए।
जी।
उसके बाद अगर हम क्लिनिकल एग्जामिनेशन करते हैं, हर बार बीपी वेट करते हैं, पेशेंट से हिस्ट्री लेते हैं, अगर सब कुछ लो, आपकी प्रेगनेंसी स्टिल लो रिस्क में है तो अन अल्ट्रासाउंड की ज़रूरत नहीं होती है।
बिल्कुल। तो दर्शकों, आज हमने डॉक्टर शुभरा गोयल के साथ चर्चा की लैप्रोस्कोपिक सर्जरी के बारे में, प्रेगनेंसी के बारे में, इनफर्टिलिटी के बारे में, तमाम सारे टॉपिक्स के बारे में, किस तरीके से आप स्वस्थ रह सकते हैं और अगर आप किसी तरीके से बीमार हैं या कौन-कौन सी ऐसी बीमारियां हैं जिसमें लेप्रोस्कोपी सर्जरी आपके लिए कारगर सिद्ध हो सकती है, आपके लिए तमाम सारे एडवांटेज लेकर आई है और जो ओपन सर्जरी के जो भी डिसएडवांटेज थे उनको रिकवर किया है लैप्रोस्कोपी सर्जरी ने और डॉक्टर ने तमाम भ्रांतियों को भी दूर किया। तो डॉक्टर, चलते चलते यहाँ पे आपसे जानना चाहेंगे, इस शो के माध्यम से आप दर्शकों तक क्या मैसेज पहुंचाना चाहेंगे?
देखिए, वुमेन Empowerment is very essential. आज की डेट में एक वुमेन ही एक फैमिली की बैकग्राउंड होती है। एक औरत को, एक महिला को अपनी हेल्थ को कभी नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए।
बिल्कुल।
और इसका मेथड सबसे बेस्ट मेथड प्रिवेंटिव मेथड्स हैं। आप ऐसा ना वेट करो कि हमें बीमारी होगी फिर हम डॉक्टर के पास जाएंगे। आप एक अच्छा हेल्थ, you should have अच्छा हेल्थ अवेयरनेस होना चाहिए कि हम क्या चीज़ें कर सकते हैं जिसके वजह से हमें ये बीमारी ना हो।
बिल्कुल।
और अपनी छोटी छोटी बीमारियों के बारे में जानना चाहिए, जैसे पैप स्मीयर हुआ जो हम एक सर्वाइकल कैंसर के लिए स्क्रीनिंग करते हैं, या आइडियली सारे फीमेल्स को रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप में उनको पता होना चाहिए। तो जो छोटी छोटी हेल्थ टॉक्स हैं वो सब अटेंड करते रहना चाहिए, ताकि आप जब डॉक्टर के पास आओ तो आप भी डॉक्टर से कुछ क्वेश्चन पूछ सको, ताकि डॉक्टर को लगे कि पेशेंट भी अपने हेल्थ के लिए बहुत कंसर्न है।
बिल्कुल। तो डॉक्टर आप हमारे शो में आए और आपने तमाम जानकारियां हमारे दर्शकों तक पहुंचाई, इसके लिए आपका शुक्रिया। दर्शकों, इस एपिसोड में फिलहाल इतना ही। अगले एपिसोड में हम फिर हाजिर होंगे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप रखिए अपना खास ख्याल। नमस्कार।